हेलो दोस्तों, नमस्कार। PRAKASH SIR HINDI पर आप सभी का स्वागत है। मित्रों, hindi vyakaran का तैंतीसवां पार्ट हम पढ़ेंगे। बत्तीस पार्ट हम पढ़ चुके हैं, जिनमें hindi vyakaran के पॉइंट से पॉइंट यानी एक सीरीज के माध्यम से हम पढ़ते आगे बढ़ रहे हैं। बत्तीसवें पार्ट में हमने प्रत्यय में kritpratyay से संबंधित उसके उपभेद पढ़े थे। इस तैंतीसवें पार्ट में हम taddhitpratyay पढ़ेंगे, इसके उपभेद पढ़ेंगे। किसी भी परीक्षा में hindi vyakaran से संबंधित सिलेबस जोड़ा जाता है, उन सभी परीक्षाओं के लिए वीडियोस अति महत्वपूर्ण हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, चैनल से अवश्य जुड़ें, लाइक करें, कमेंट करके अवश्य बताएं कि वीडियोस कैसे लग रहे हैं। आपसे संबंधित जितने भी कैंडिडेट्स हैं जो किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और उनकी परीक्षा में एग्जाम में hindi vyakaran से संबंधित सिलेबस यदि सिलेबस यदि सिलेबस में जोड़ा गया है तो अवश्य ही उनको PRAKASH SIR HINDI channel की अवश्य जानकारी दें। वीडियो टेलीग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक किसी भी माध्यम से सेंड कर भेजकर निःशुल्क कक्षाओं की जानकारी अवश्य दें। तैंतीसवें पार्ट में हम taddhitpratyay बारे पढ़ेंगे। taddhitpratyay संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण शब्दों के अंत में जुड़कर तद्धितांत शब्दों की रचना करते हैं। वे प्रत्यय जो संज्ञा शब्द, सर्वनाम शब्द, विशेषण शब्द के बाद में जुड़ते हैं और नए शब्दों का निर्माण करते हैं, उनको तद्धित शब्द तद्धित प्रत्यय कहते हैं। नए शब्दों का निर्माण होता है उन्हें तद्धितांत शब्द कहते हैं। जैसे लोहा प्लस हार, लोहा प्लस आर, लुहार, मत प्लस अंतर, मतांतर, रस प्लस इया, रसिया, अपना प्लस तव, अपनतव, पान प्लस दान, पानदान। तो यहाँ पर जो लोहा, मत, अपना, पान और रस, ये सभी संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और अव्यय शब्द हैं। इनके बाद में जो प्रत्यय जुड़ रहे हैं जैसे आर, अंतर, तव, ये सभी प्रत्यय तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं। इनसे जो नए शब्द बनते हैं जैसे लोहार, मतांतर, अपनतव, इनको तद्धितांत शब्द कहते हैं। taddhitpratyay के भेद, taddhitpratyay के छह भेद होते हैं। taddhitpratyay के उपभेद छह होते हैं, जिनमें से पहला है कर्तृवाचक taddhitpratyay। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, अव्यय शब्द के अंत में लकर कर्तावाचक शब्द का निर्माण करते हैं, उन्हें कर्तृवाचक taddhitpratyay कहते हैं। यानी वे प्रत्यय जो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, अव्यय के बाद में लगकर नए शब्द का निर्माण करते हैं और जो नया शब्द बनता है वह कर्तावाचक होता है, तो उन प्रत्ययों को कर, कर्तृवाचक taddhitpratyay कहते हैं।
जैसे सोना प्लस आर सुनार, लोहा प्लस आर लुहार, मुख प्लस ईया मुखिया, तेल प्लस ई तेली, काठ प्लस उआ कठुआ, वा का यहाँ पर आ हो गया है कठुआ, काला धन ऊटा कलूटा, घास प्लस एरा घसेरा, नकल प्लस ची नकलची, गुण प्लस वान गुणवान, पानी प्लस हारा पनीहारा। तो यहाँ पर जो नए शब्द बन रहे हैं ये नए शब्द कर्तावाचक हैं और इन जो Pratyay हैं यानी जो ये नए शब्द बने हैं इन नए शब्दों को बनाने में जिन प्रत्ययों की भूमिका रही है वे सभी Pratyay कर्तृवाचक तद्धित Pratyay कहलाते हैं। taddhitpratyay का दूसरा उपभेद है भाववाचक taddhitpratyay. भाववाचक taddhitpratyay किसे कहते हैं? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण अव्यय शब्दों के अंत में जुड़कर भाववाचक संज्ञा का निर्माण करने वाला Pratyay भाववाचक taddhitpratyay होता है। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण अव्यय शब्दों के बाद में जो Pratyay जुड़कर भाववाचक संज्ञा का बोध कराने वाले शब्दों का निर्माण करते हैं तो उन्हें भाववाचक taddhitpratyay कहते हैं। जैसे रूप प्लस अंतर रूपांतर, तो यहाँ पर जो अंतर Pratyay है ये भाववाचक taddhitpratyay है, क्योंकि रूपांतर जो नया शब्द बना है ये भाववाचक भाव का बोध करवा रहा है। भूल प्लस आवा भुलावा, बुरा प्लस आई बुराई, बूढ़ा प्लस आपा बुढ़ापा, चौड़ा प्लस आन चौड़ान, पंच प्लस आयत पंचायत, खट्टा प्लस आस खटास, घबरा प्लस आहट घबराहट, अग्र प्लस इम अग्रिम, लाल प्लस ई लाली, बाप प्लस औती बपौती, ठंड प्लस अक ठंडक, टन प्लस कार टंकार, गुरु प्लस तव गुरुतव। तो यहाँ पर जो भी जितने भी Pratyay लग रहे हैं ये सभी भाववाचक taddhitpratyay हैं और जो नए शब्द बने हैं वे भाववाचक यानी भाव का बोध कराने वाले शब्द बन रहे हैं। taddhitpratyay का तीसरा उपभेद है संबंधवाचक taddhitpratyay. संज्ञा सर्वनाम एवं संज्ञा सर्वनाम एवं विशेषण शब्दों के साथ लगने वाले वे taddhitpratyay जो संबंधवाचक शब्दों की रचना करते हैं उन्हें संबंधवाचक taddhitpratyay कहते हैं।
जो प्रत्यय संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, अव्यय शब्दों के बाद में लगते हैं और संबंधवाचक शब्दों की रचना करते हैं उन्हें संबंधवाचक तद्धित प्रत्यय कहते हैं। जैसे ससुर प्लस आल ससुराल, मामा प्लस एरा ममेरा। तो ये सभी जो प्रत्यय हैं संबंधवाचक तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं, क्योंकि जो नया शब्द बनता है इनसे वे शब्द सभी संबंधवाचक का बोध कराने वाले होते हैं। अन्य उदाहरण है जैसे फूफा प्लस एरा फूफेरा, छत प्लस आ छाता, नानी प्लस आल ननिहाल, मौसा प्लस एरा मौसेरा, भान प्लस जा भांजा, बाही प्लस जा भतीजा, काका प्लस एरा ककेरा, भारत प्लस ईए भारतीय, बहन प्लस ओई बहनोई, नरक प्लस ईए नारकीय, ननद प्लस ओई नंदोई। taddhitpratyay का जो चौथा उपभेद है वह है अपत्यवाचक या संतान बोधक taddhitpratyay. वे प्रत्यय जो किसी संज्ञा के अंत में जुड़कर उत्पन्न होने अर्थात संतान के अर्थ का बोध कराते हैं उन्हें अपत्यवाचक या संतान बोधक taddhitpratyay कहते हैं। यानी वे प्रत्यय जो संज्ञा के बाद में जुड़कर संतान का बोध, संतान के अर्थ का बोध कराने वाले या उत्पन्न होने का बोध कराते हैं तो उन्हें अपत्यवाचक या फिर संतान बोधक taddhitpratyay कहते हैं। जैसे मगध प्लस ए मागध, मनु प्लस ए मानव, यदु प्लस ए यादव, पांडु प्लस ए पांडव, शिव प्लस ए शैव, मरुत प्लस ई मारुति, वाल्मीकि प्लस ई वाल्मीकि, राम प्लस अयन रामायण, द्रुपद प्लस ई द्रौपदी, निराशा प्लस ये नैराश्य, धीर प्लस ये धैर्य, कुंती प्लस ये कौंतेय। ये जितने भी प्रत्यय हैं ये अपत्यवाचक या संतान बोधक taddhitpratyay कहलाते हैं, क्योंकि इनके जुड़ने से जो नया शब्द बनता है वह उत्पन्न होने या संतान का बोध कराता है। taddhitpratyay का जो पांचवा उपभेद है वह पांचवा उपभेद है ऊनतावाचक या हीनतावाचक या लघुतावाचक taddhitpratyay. वे taddhitpratyay जो लघुता सूचक शब्दों का निर्माण करते हैं उन्हें ऊनतावाचक, हीनतावाचक या लघुतावाचक taddhitpratyay कहते हैं। यानी वे प्रत्यय ऊनतावाचक, हीनतावाचक, लघुतावाचक taddhitpratyay कहलाते हैं, जिनके जुड़ने से जो नया शब्द बनता है वह नया शब्द लघुता सूचक होता है, यानी लघुता छोटेपन का बोध कराने वाला होता है, इसलिए इनको ऊनता, हीनता या लघुतावाचक taddhitpratyay कहते हैं। जैसे उदाहरण है बाबू प्लस उआ बबुआ, बेटी प्लस या बिटिया, पत्थर प्लस इका पत्रिका, टोकरा प्लस ई टोकरी, फप प्लस ओला फपोला, सांप प्लस ओला सपोला, मुख प्लस ड़ा मुखड़ा, पीछे प्लस ड़ा पिछड़ा। taddhitpratyay का छठवां उपभेद है स्त्री बोधक taddhitpratyay. वे प्रत्यय जो किसी संज्ञा के अंत में जुड़कर स्त्री जाति का बोध कराते हैं, अर्थात पुल्लिंग से स्त्रीलिंग शब्दों का निर्माण करते हैं, उन्हें स्त्री बोधक taddhitpratyay कहते हैं। यानी वे प्रत्यय जो किसी संज्ञा के बाद में जुड़ते हैं और उनके जुड़ने से जो नया शब्द बनता है वह नया शब्द स्त्रीलिंग का बोध कराता है, तो ऐसे प्रत्ययों को स्त्री बोधक taddhitpratyay कहते हैं। जैसे उदाहरण है प्रिय प्लस आ प्रिया, ठाकुर प्लस आइन ठकुराइन, देवर प्लस आनी देवरानी, लेखक प्लस इका लेखिका, पड़ोस प्लस इन पड़ोसिन, कमल प्लस इनी कमलिनी, कुत्ता प्लस इया कुतिया, देव प्लस ई देवी, बहन प्लस ओई बहनोई, मोर प्लस नी मोरनी। तो taddhitpratyay के छह उपभेद थे जिनका हमने अध्ययन किया है। अब प्रत्यय से संबंधित कुछ जो विशेष बातें हैं हम उनका भी अध्ययन करते हैं कि प्रत्यय से संबंधित कुछ विशेष बातें कौन-कौन सी हैं। तो प्रत्यय से संबंधित कुछ विशेष है, यदि किसी शब्द के अंत में ए, ई, य, इक, ए, अयन, आयन प्रत्यय जोड़े जाते हैं तो शब्द के प्रारंभ में आने वाले स्वर में निम्न प्रकार से परिवर्तन होता है। प्रत्यय से संबंधित विशेष बात है, इसमें ये कुछ प्रत्यय हैं, जैसे अ प्रत्यय है, ई प्रत्यय है, य प्रत्यय है, इक प्रत्यय, ए प्रत्यय, अयन प्रत्यय, आयन प्रत्यय। जब किसी शब्द के बाद में जुड़ते हैं तो उस शब्द के प्रारंभ में जो स्वर होता है उस स्वर में परिवर्तन हो जाता है, बदलाव हो जाता है। वह बदलाव किस प्रकार से होता है? वह बदलाव होता है यदि अ है तो बन जाता है आ, ई ई और ए है तो बन जाता है आई, उ उ ओ है तो बन जाता है आओ, और यदि री है तो बन जाता है आर। रे के नीचे है यहाँ पर हलंत।
इस प्रकार से ऐ, ए, ई, य, इक, ए, एन, आयन प्रत्यय यदि किसी शब्द के बाद में जुड़ते हैं तो उस शब्द के प्रारंभ में जो स्वर होता है उसमें निम्न प्रकार से बदलाव हो जाता है। ए का आ, ई ई ए का आई बन जाता है, उ उ ओ का आउ बन जाता है और री का आर बन जाता है। इन सभी प्रत्ययों के हम उदाहरण पढ़ते हैं किस प्रकार से क्या बदलाव होता है। जैसे ए Pratyay है, यदि ए Pratyay हम मनु के बाद में जोड़ेंगे, मनु प्लस ए, तो यहाँ पर जो मैं में ए स्वर है वह आ में बदल जाएगा। मनु प्लस ए नया शब्द बन जाएगा मानव। मधु प्लस ए से बन जाएगा माधव। मगध प्लस ए से बन जाएगा मागध। तो यहाँ पर मैं में जो ए स्वर है वह आ में बदल गया है, मागध हो गया है। सिंधु प्लस ए तो बन गया सैंधव। यहाँ पर जो ई है, रस्व ई है, वो आई में बदल गई है तो बन गया सैंधव। पृथा प्लस ए तो बन गया पार्थ। यहाँ पर जो री है ये री आर में बदल गई है तो प का तो बन गया पा, और आगे जो स्वर रहित र है वह थ के ऊपर लगा दिया गया। जो ऊपर र लगता है, रेफ लगता है, उसमें स्वर नहीं होता है। जिन प्लस ए तो बन गया जैन। जो रस्व ई है ये आई में बदल गई है तो बन गया जैन। रस्व ई, ई Pratyay जैसे दशरथ धन ई, यहाँ पर ई Pratyay हैं तो यहाँ पर जो शब्द है दशरथ, इसमें द पहला जो व्यंजन है इसमें स्वर है ए, ए का बन जाएगा आ, तो द से बनेगा दा, तो दासरथी। जो ई रस्व ई है इसकी मात्रा लग जाएगी थ पर, तो बन गया नया शब्द दासरथी। शरत प्लस ई तो बन गया सारथी, क्योंकि स का बन गया सा, ई की मात्रा का प्रयोग हो गया थ पर। वाल्मीकि प्लस ई तो बन गया वाल्मीकि। वाल्मीकि व का, व में ए है, ए का बन गया आ, तो व का बन गया वा, क पर लगी रस्व ई की मात्रा। इसी प्रकार से ये पढ़ते हैं वत्सल प्लस ये तो बन गया वात्सल्य, व में ए है तो बन गया आ, व का वा बन गया ल। यहाँ पर ये पढ़ते हैं, यहाँ पर यण स्वर संधि भी हो गई है, तो यण स्वर संधि में ये से पहले जो भी व्यंजन होता है वो शहर स्वर रहित हो जाता है, तो बन गया वात्सल्य। दंपति प्लस ये तो बन गया दाम्पत्य। तो यहाँ पर जो ती है यण स्वर संधि होगी, यह है तो इसलिए यहाँ पर जो दीर्घ ई है वो यहाँ पर हट गई है, लोप हो गया उसका, तो तय यहाँ पर स्वर रहित हो गया है।
सदृश्य प्लस ये तो बन गया सादृश्य, ललित प्लस ये तो ये बन गया लालित्य, ल का बन गया ला, और ये है तो यण स्वर संधि है तो यहाँ पर जो तय है वह स्वर रहित हो गया है। इस प्रकार से ये Pratyay के कुछ विशेष नियम हैं, सात Pratyay हैं, उनके जुड़ने से इस प्रकार से बदलाव हो जाता है। अन्य उदाहरण हम देखते हैं ये Pratyay के। निराशा प्लस ये तो बन गया निराशे, जो रस्व ई है ये बदल गई है आई में तो निराशे बन गया। दिति प्लस ये दैत्य, विराग प्लस ये वैराग्य, ईश्वर प्लस ये ऐश्वर्य, दीन प्लस ये दैन्य, पृथक प्लस ये पार्थक्य, एक प्लस ये एक के, ए यहाँ पर आई में बदल गया है। सुंदर प्लस ये तो बन गया है सौंदर्य, सुजन प्लस ये तो बन गया सौजन्य, क्योंकि यहाँ पर जो रसव उ है वह आओ में बदल गया है, सौजन्य आगे यह है तो यण स्वर संधि होने पर न सौ रहित हो गया है। सूर प्लस ये शौर्य। इसी प्रकार से अगला Pratyay है एक Pratyay. मनस प्लस एक बन गया मानसिक, शब्द है मनस, से के नीचे हलंत है, एक Pratyay लगा तो मैं में जो अ स्वर है वह आ में बदल गया, मैं का बन गया माँ, और यहाँ पर जो रसव ई है उसकी मात्रा लग गई है से पर तो बन गया मानसिक। पशु प्लस एक पाशविक, प्रमाण प्लस एक प्रामाणिक, प्रथम प्लस एक प्राथमिक, गृह प्लस एक तो बन गया गार्हिक, क्योंकि यहाँ पर री है तो री बदल जाएगा आर में, तो ग का बन गया गा और र सौ रहित है इसलिए चला गया है पर गार्हिक। मास प्लस एक मासिक, दिन प्लस एक दैनिक, विवाह प्लस एक वैवाहिक, शिक्षा प्लस एक शैक्षिक, नीति प्लस एक नैतिक, वेतन प्लस एक वैतनिक, एक प्लस एक एक एक, तो यहाँ पर एक प्लस एक यहाँ पर ए है तो बदल जाएगा आई में, तो यहाँ पर आई में बदल गया है एक एक। सेना प्लस एक, सेना प्लस एक सैनिक, उपचार प्लस एक औपचारिक, मुख प्लस एक मौखिक, भूत प्लस एक भौतिक, योग प्लस एक यौगिक, हृदय प्लस एक हार्दिक। तो यहाँ पर जो है है इसमें री है तो री आर में बदल जाती है, है का बन गया हा और रे सौ रहित है इसलिए द पर चला गया, तो शब्द बन गया, बन गया हार्दिक। गृहस्थ प्लस, प्लस एक गार्हस्थिक, तो यहाँ पर री है तो री का बन जाता है आर, तो ग का बन गया गा और रे चला गया है के ऊपर, सौरित रेफ है, सौरित है ऊपर चला गया, तो गृहस्थ प्लस एक, तो नया शब्द बन गया गार्हस्थिक। तो दोस्तों इस प्रकार से कुछ Pratyay हैं जो यदि किसी शब्द के बाद में जोड़े जाते हैं तो उस शब्द के प्रथम में जो स्वर होता है, उस शब्द के प्रथम व्यंजन में जो स्वर होता है वो इस प्रकार से बदल जाता है जिस पर हम चर्चा कर चुके हैं। अगला Pratyay है जैसे ए Pratyay, तो गंगा प्लस ए तो शब्द बनेगा गांगे, तो ग का बन गया गा, गांगे। अग्नि प्लस ए तो बन गया आग्नेय। राधा प्लस ए तो बन गया राधे। उपमा प्लस ए तो बन गया उपमेय। मृकुंड प्लस ए मार्कंडेय। कुंती प्लस ए कौंते, तो यहाँ पर जो रसव उ है वो बदल गया है आओ में, तो बन गया कौंते। अयन Pratyay है राम प्लस अयन तो बन गया रामायण। अयन Pratyay के लगने से यहाँ पर रा है, आ स्वर है इसमें, तो आ स्वर का आ ही रहेगा, तो बन गया रामायण। नारा प्लस अयन नारायण। और अंतिम जो Pratyay है जो कि विशेष नियमों में आता है वह है आयन, वह है दांडे प्लस आयन तो बन गया दांड यायन। काते प्लस आयन तो बन गया कात यायन। वात्स्य प्लस आयन वात्स्यायन। मौदगल्ले प्लस आयन तो बन गया मौदगल्यायन। इस प्रकार से दोस्तों Pratyay के विशेष नियम है जिनको हमने जाना है। इस पाठ में हमने Pratyay से संबंधित जो चैप्टर्स बच गया था उसको हमने पढ़ा है। पिछले वीडियो में हमने उपसर्ग पढ़ा, इस वीडियो में उपसर्ग पढ़ा। इस प्रकार से उपसर्ग का जो पॉइंट है वो हमारा Pratyay का जो पॉइंट है वो पूरा होता है। अगले वीडियो में हम उपसर्ग के बारे में पढ़ेंगे। धन्यवाद।